Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज ना आ, इनका बच्चों का फूड आया था, बड़े दिन से ख़त्म हो रखा था, करीब करीब चार पाँच दिन हो गए थे। इस बार तो है ना जाना हो ही नहीं पाया, क्योंकि ब्रूनो का फूड थोड़ा सा स्पेशल वाला आता है ना, मतलब हाइपो एलर्जिक फूड आता है, तो वो आसपास नहीं मिलता है, उसके लिए प्रॉपर इंदौर जाना ही पड़ता है। तो जाना हो ही नहीं पा रहा था, तो आज जाकर इनका फूड लेके आए। तो दोनों का ही फूड आया, मतलब जिनी और जूजू का भी और ब्रूनो का भी। तो सबको हम जो है ना अब कंटेनर्स में फिल कर रहे हैं। और है ना देखो सब पास खड़े हुए हैं, जिनी भी ब्रूनो भी, कि भाई ये खाना तो हमारा ही लग रहा है। इस बार एक्चुअली थोड़ा सा ना ब्रांड चेंज किया था, तो और इन लोगों को ज़्यादा क्यूरियोसिटी हो रही है कि खुशबू अलग आ रही होगी, इनको तो पता चलता ही होगा ना कि यार कोई अलग फ्लेवर आया है, कुछ अलग आया है। तो देखो बिल्कुल एकदम तैयार खड़े हैं कि हमें दे दो भाई, कौन सा ये हमारा फूड है और हमको जल्दी से दो। तो <laughs> एकदम ऐसे पास पास खड़े हुए हैं। तो बस कंटेनर्स में इनको खाली कर रहे हैं और इनको दिखा रही थी मैं कि देखो तुम्हारा फूड आया है। तो ब्रूनो तो एकदम ऐसा हो रहा है कि मेरे को जल्दी से दे दो, ये मेरा ही खाना है। ये देखो बिल्कुल आ ही गया कि मम्मी इसी में से ही खा लूँ मैं, अलग से बाउल में निकालने की क्या ज़रूरत है, मैं इसी में से ही खा लेता हूँ, अच्छा लग रहा है। ये ना बहुत ज़्यादा चूजी है खाने के मामले में, लेकिन इसको अगर कोई चीज़ पसंद आ जाए तो बस उसके पीछे पड़ जाएगा कि बस फिर तो यही चाहिए। तो अब देखो कुछ नया आया ना तो उसको नए में तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है कि भाई मुझे जल्दी से दिखाओ क्या चीज़ आई है। तो इसके साथ मैं ना वही मैं देख रही थी कि मेजरमेंट्स देख रही थी इसके, कि स्पून भी आया है साथ में, मतलब स्कूप भी आया है कि कितना देना है कितना नहीं देना है। हर फूड का अपना अलग होता है ना क्वांटिटी। और अब ब्रूनो को थोड़ा सा ध्यान रखने की भी ज़्यादा ज़रूरत है कि ज़्यादा ओवरवेट नहीं होना चाहिए, ज़्यादा खाना नहीं देना चाहिए, क्योंकि अब वो बारह साल का हो गया है, तो अब सीनियर जो उसमें आता है, इसीलिए सब चीज़ें मैं चेक कर रही थी। तो आज ना अजय ने बोला कि भाई फटाफट से ना छोले भटूरे खिला दो आज तो। और रात में मतलब बहुत रेयर होता है कि हम कुछ हैवी बनाते हैं, बट आज मैंने कहा चलो आप बोल रहे हो तो बना देती हूँ। छोले भिगोए भी नहीं थे मैंने, ज़्यादा टाइम नहीं था भिगोने के लिए, तो आधा घंटा सिर्फ गर्म पानी में भिगोए थोड़े से छोले और थोड़ी सी उसमें चने की दाल। चने की दाल डालो तो उसमें ना ग्रेवी थोड़ा सा बढ़िया हो जाती है। और चार पांच इसमें मैंने डाले हैं जो ये अपना सूखा हुआ आंवला होता है ना, उसकी फाँकें डाल दी हैं, और दो बड़ी इलायची, हींग और नमक डालकर इसको है ना बॉयल होने के लिए रख देंगे। और भाई मेरे छोले बॉयल होने में तो करीब करीब पौना घंटा लग गया था, क्योंकि भीगे कम थे ना, ओवरनाइट भिगो तो तीन चार सीटियों में ही बढ़िया पक जाते हैं। और तड़का जो है ना एकदम सिंपल है, बिना लहसुन प्याज का बना रही हूँ, लेकिन एकदम अल्टीमेट टेस्ट आता है। तो देखिए जीरा और अजवाइन का तड़का दिया है। अजवाइन अच्छी रहती है डाइजेशन में भी, और छोले थोड़े से हैवी होते हैं तो उसके लिए बहुत बढ़िया होती है, रात में खा रहे हैं तो और ज़्यादा ज़रूरी है। तो वो और हींग डाल दी है तड़के के अंदर।
अब डाल देंगे इसमें टमाटर, क्योंकि हम लहसुन प्याज डाल नहीं रहे हैं, तो अगर आप लहसुन प्याज डालें तो पहले आप लहसुन प्याज अच्छे से भून लीजिए और फिर डालिए टमाटर। बट मैं तो डायरेक्ट टमाटर में ही बना रही हूँ, भोग के लिए भी अलग बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसीलिए मैं बिना टमाटर प्याज का बन, अ, बिना मतलब लहसुन प्याज का बना रही हूँ। बट ये बनते भी बहुत अच्छे हैं, ज़रूरत लगती भी नहीं है लहसुन प्याज की ना। और तड़के में ना मैं अनारदाना भी डालती हूँ, बट अब मेरे पास ख़त्म हो रखा है तो अनारदाना मैंने नहीं डाला है, वरना अगर आपके पास हो तो आप है ना हींग जीरे के साथ में थोड़ा सा अनारदाना भी डालिए। अब देखिए इसमें बेसिक मसाले जा रहे हैं सारे। जो कुटा हुआ हरा धनिया होता है, जो सूखा हुआ धनिया होता है वो है, नमक और मिर्च और हल्दी, बस यही जाएगा। साथ में जाएगा छोले मसाला, अगर आपके पास मार्केट वाला हो तो वो डाल दीजिए, नहीं तो आप मेरी तरह होममेड छोले मसाला भी डाल सकते हैं। ये एकदम मल्टीपर्पज़ मसाला है, इससे आप कढ़ाई पनीर भी बनाएंगे तो ये कढ़ाई मसाले की तरह यूज़ होगा, और छोले मसाला भी बहुत अच्छा ये जो है ना टेस्ट देता है। तो ये मैं एक मल्टीपर्पज़ मसाला बनाकर रखती हूँ, ये बहुत ही बढ़िया है, इजी होता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो देखिए ऑयल जो है ना सेपरेट हो गया है, मसाले अच्छे से भुन चुके हैं, टमाटर भी अच्छे से भुन चुके हैं। और अब डाल देंगे मेरा फेवरेट इंग्रेडिएंट जो कि है धनिया। धनिया मुझे तड़के में बहुत पसंद है, तो मैं थोड़ी सी स्टेम्स भी डाल रही हूँ और धनिया पत्ती भी डाल रही हूँ और इसको अच्छे से भून लेंगे। और बढ़िया से देखिए हमारा मसाला बिल्कुल ऑयल सेपरेट हो गया है, अच्छे से भुन गया है। मंदी आंच में एकदम इसको भूना था मैंने। और अब डाल देंगे इसमें अपने छोले। देखिए मसाला आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से भुन चुका है और छोले में कलर भी देखिए कितना अच्छा आया है, बिल्कुल ब्लैक कलर आया है और खटास भी बड़ी अच्छी आती है आंवले की वजह से, तो हमें ऊपर से कुछ और खटास के लिए डालने की ज़रूरत पड़ती नहीं है। तो देखिए छोले बस अब इसको पाँच मिनट के लिए आप उबालिए और थोड़ा सा इसमें पानी डाल दीजिए, क्योंकि थोड़ी गाढ़ी दिख रही है तो थोड़ा सा पानी डालिए और इसको पाँच मिनट के लिए उबाल के धनिया पत्ती डाल के सर्व कीजिए। आपके छोले बनके एकदम रेडी हैं। अब आटा लगाने के लिए देखिए मैंने लिया है आ, मैदा, इंस्टेंट बना रही हूँ एकदम, तो जब कभी अचानक से खाने का मन करे तो ये बहुत अच्छा है, बिल्कुल रेस्ट की ज़रूरत नहीं होती है इसको। तीन से चार चम्मच इसमें मैंने डाल दी है सूजी, थोड़ी सी क्रिस्प आता है और बहुत अच्छा। और आधा चम्मच करीब इसमें मैंने, छोटा वाला चम्मच है देखिए, और आधा चम्मच मैंने इसमें डाली है चीनी। कलर भी बहुत अच्छा आता है इससे और कैरमलाइज हो जाती है। और थोड़ा सा नमक डाल के ये जो सोडा आता है ना, इससे हम जो है ना आटा लगाएंगे, मतलब पानी नहीं डालेंगे, सिर्फ सोडे से आटा लगाएंगे, तो फर्मेंटेशन एकदम तुरंत हो जाता है इंस्टेंट वाला। तो अब देखिए बनाइए इसको और पाँच मिनट के लिए बस आप रखिए और फिर आप भटूरे बनाना शुरू कीजिए। एकदम बैलून जैसे फूले फूले भटूरे बनेंगे बहुत बढ़िया तरीके से। तो देखिए मैंने ऑयल एकदम अच्छे से गर्म कर लिया है। चेक कर लीजिए कि ऑयल एकदम तेज गर्म होना चाहिए, क्योंकि अगर कम गर्म होगा तो फिर वो फूलते नहीं है भटूरे उतने अच्छे से। और ऑयल अगर अच्छे से गर्म होगा और आप भटूरा डालेंगे तो एकदम से वो जो है ना फूल के बाहर आता है। तो मेरा ऑयल देखिए अच्छे से गर्म हो चुका है, मैंने चेक कर लिया है छोटी सी गोली डालकर आटे की। तो एकदम से बढ़िया जो है ना फ्राइंग उस पर आ गया है कि एकदम बढ़िया गर्म हो गया है। तो अब बेल लेंगे इसको। और देखिए आटा आप देख सकते हैं मैंने बहुत ज़्यादा पतला नहीं लगाया है। तो ये जिनको प्रॉब्लम होती है ना कि बहुत पतला आटा वो कंट्रोल नहीं कर पाते, जैसे मुझसे नहीं होता है एकदम पतला आटा अगर होगा ना तो मुझसे नहीं बिलेगा, वो चिपक जाएगा। तो मैं थोड़ा सा रोटी जैसा ही आटा लगाया है, बिल्कुल नॉर्मल जैसा हम रोटी का लगाते हैं उसी तरीके का। उससे भी आपके भटूरे इतने बढ़िया बनेंगे कि आपको ज़रूरत ही नहीं होगी कि आप बहुत पतला आटा लगाएँ। तो देखिए भटूरा बेलिए और गरम-गरम तेल के अंदर इसको डाल दीजिए। और भटूरा डालते ही जो है ना हमें करछी से उसको थोड़ा सा नीचे की तरफ दबाना है ताकि ऑयल दोनों तरफ आए। और देखिए कितना अच्छा एकदम बैलून जैसा फूला है भटूरा, बहुत बढ़िया भटूरा फूल के तैयार होता है और इतना टेस्टी लगता है। बिल्कुल आपको ज़रूरत नहीं होगी कि दो घंटे पहले आप आटा लगा के रखें, उसको रेस्ट दें। इंस्टेंट कभी भी खाने का मन होना तो आप फटाफट से इसको बना सकते हैं। तो देखिए दूसरा भटूरा भी मेरा उतने ही अच्छे तरीके से फूलेगा। सारे भटूरे इतने बढ़िया बने थे। और इसी तरीके से ना आप Aate ke Bhature भी बना सकते हैं। मैंने आज मुझ, मेरे पास मैदा एकदम से कम थी तो मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, तीन चार भटूरे मैदा के बने और बाकी मैंने आटे के बनाए। तो आटे को भी है ना आप नान भी बना सकते हैं इसी तरीके से आटे से। सिर्फ आटे में आप थोड़ी सी सूजी डालिए जैसे हमने मैदा में डाली, नमक डालिए और जो है ना उसको, अ, सोडा से गूंद लीजिए, तो उसी तरीके से बनेंगे। देखिए हमारे भटूरे बनके हो गए हैं एकदम तैयार। तो हम इंजॉय करते हैं अपना छोले भटूरे और आपसे मिलती हूँ मैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपना खूब सारा ख्याल रखिए और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।